तो प्यारे बच्चों, आज के इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे अनुगमन वेग तथा वैद्युत धारा में जो रिलेशन होता है यानी कि संबंध होता है वो क्या होता है, इस विषय पर हम लोग बात करने वाले हैं। तो आइए देखिए, इसके लिए देखिए डियर, हमें ऐसा मानना होगा कि अपने पास कोई एक चालक है, ऐसा हमें मानना होगा कि अपने पास क्या है, कोई चालक है, या यूँ कहो कि अपने पास कोई चालक क्षण है। और ये चालक क्षण का जो नाम है हमने कहा एक्स वाई है। क्या है डियर? एक्स वाई है। और इसका जो एरिया है वो हमने कहा ए है। क्या है डियर? ए है। और ये चालक क्षण जो है हमने कहा कि ये किसी बैटरी से जुड़ी हुई है। क्या है? किसी बैटरी से जुड़ी हुई है, जिसका बैटरी का हमने कहा जो विभवांतर है वो V है। क्या है? V है। और ये आपका रहा ऋण सिरा और ये रहा धन सिरा। ये डियर आपका क्या रहा? धन सिरा। और ये जो हमारा कंडक्टर है, मीन्स चालक है, चालक के प्रति एकांक आयतन में जो मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या है, चालक के हमने कहा प्रति एकांक आयतन में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या वो स्मॉल एन है। क्या हमने डियर कह दिया कि स्मॉल एन है। और ये आपका माइनस, ये प्लस, तो ये वाला इंड क्या हो जाएगा? माइनस, और इधर से डियर ये इंड क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा। जैसा कि हम जानते हैं कि वैद्युत क्षेत्र की जो दिशा होती है वो कहाँ होती है? सदैव धन से ऋण की ओर होती है। तो यहाँ पर आप चाहें तो वैद्युत क्षेत्र की दिशा दिखा दीजिए, कहाँ? धन से ऋण की ओर। और ये जो हमने चालक ले रखा है, हमने कहा कि इस चालक की जो लंबाई है वो डियर कितनी है? एल है। क्या है? चालक की लंबाई क्या है? एल है। और एक बात और, अब आप देख रहे हैं यहाँ पर हमने चित्र में दिखाया है, ये डियर यही चित्र है। ये आप ये जो माइनस वाले ये देख रहे हैं, माइनस लगे हुए हैं, ये सब क्या है? इलेक्ट्रॉन्स हैं। ये डियर क्या है? ये आपके इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है, ये आपके इलेक्ट्रॉन्स हैं। ये जो गोले के अंदर माइनस हमने मान रखे, क्योंकि इलेक्ट्रॉन पर जैसा कि हम जानते हैं कैसा चार्ज होता है, ऋण चार्ज होता है, तो ये सब क्या है? इलेक्ट्रॉन्स हैं।
और जो वैद्युत धारा यानी करंट की डायरेक्शन होती है वो कहाँ होती है, इलेक्ट्रॉन्स के विपरीत होती है। तो आप देख रहे हैं इलेक्ट्रॉन्स की हमने डायरेक्शन ये दिखाई है, तो करंट की डायरेक्शन कैसे होगी भाई? देखो इलेक्ट्रॉन्स इस डायरेक्शन में जा रहे हैं तो करंट होगी इस डायरेक्शन में, यानी कि उसके अपोजिट। तो ये आपकी रहेगी, यहाँ से देखेंगे करंट की डायरेक्शन, ये आपकी हो जाएगी करंट की डायरेक्शन। तो ये हमारा डियर क्या था, चित्र था। हमने क्या कहा कि हमने कोई एक्स वाई क्या ले रखा है, एक चालक यानी कि कंडक्टर ले रखा है, और इस कंडक्टर को एक बैटरी वी के द्वारा हमने क्या किया है, जोड़ दिया है। उसके बाद में इसकी लंबाई कंडक्टर की कितनी है, एल है, और ये जो वी के द्वारा जोड़ा है ये वी इसका है क्या, बैटरी का विभवांतर है, और इसकी कंडक्टर की लंबाई क्या है डियर, एल है, और इसके एकांक आयतन में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है, हमने कहा स्मॉल एन है, और ये इसका क्या है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन यानी कि एरिया है। और उसके बाद में ये क्या है, इलेक्ट्रॉन्स हैं, और इलेक्ट्रॉन्स क्या कर रहे हैं, इसमें मूव कर रहे हैं, जिनकी हम कहेंगे जो वेलोसिटी है वो डियर कितनी है, वीडी है। कितनी है, वीडी है। लेकिन ये कौन सी वेलोसिटी, drift velocity VD से क्या कर रहे हैं, इसमें जो है हम कहेंगे गति कर रहे हैं। और ये इनकी कैसी है, एवरेज वेलोसिटी है। कैसी वेलोसिटी है, एवरेज वेलोसिटी, या यूँ कह लो कि प्रत्येक इलेक्ट्रॉन की यहाँ पर जो एवरेज वेलोसिटी है यानी कि औसत वेग है वो कितना है, वो है औसत अनुगमन वेग वीडी है। इससे क्या कहो, ये गति कर रहे हैं। ठीक है डियर, अब आप देख सकते हैं यही हमने यहाँ पर लिख रखा है इसकी थ्योरी में कि माना एक चालक छड़ जिसका नाम क्या है, एक्स वाई, जिसकी लंबाई क्या है, हमने कहा स्मॉल एल है, और इसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल क्या है, कैपिटल ए है। फिर हमने अभी कहा था कि चालक के प्रति एकांक आयतन में उपस्थित मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या है, स्मॉल एन है। जब चालक के सिरों पर वी विभवांतर लगाते हैं तब उसमें आई धारा क्या होती है, विभवांतर वी लगाते हैं तो आई धारा उसमें प्रवाहित होती है, तथा उसमें उपस्थित मुक्त इलेक्ट्रॉन हमने कहा था किस वेग से, अनुगमन वेग वीडी यानी कि एवरेज वेलोसिटी, अनुगमन वेग, एवरेज वेलोसिटी कौन सी, एवरेज drift velocity से हमने कहा था क्या करते हैं, मूव करते हैं, मीन्स गति करते हैं। तब चालक में उपस्थित कुल मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या एकांक आयतन में डियर कितनी है, एकांक आयतन में संख्या तो कितनी है, एन है, और उसके बाद में गुणे क्या, इसका बेलन का आयतन, या कहो जो हमने कंडक्टर चालक लिया है इस चालक का आयतन, तो चालक का आयतन डियर कितना है, होगा ए एल। क्या होगा, ए एल, यानी कि आयतन जैसा कि हम जानते हैं क्षेत्रफल गुणे क्या होगी, लंबाई, या क्षेत्रफल गुणे दूरी, आप जैसा कहना चाहो तो क्षेत्रफल गुणे कितना हो गया, दूरी। तो यहाँ पर जो कुल संख्या बनेगी किसकी, इलेक्ट्रॉनों की, वो कितनी होगी, वो होगी आप देखेंगे कैपिटल एन बराबर एन गुणे चालक का आयतन। तो चालक का आयतन क्या बनेगा? आयतन जैसा कि हम जानते हैं क्षेत्रफल और गुणे क्या होता है? लंबाई चालक की, या कहो दूरी, आप जैसा कहना चाहो। अब चालक में उपस्थित कुल मुक्त आवेश। अब भाई चालक में कुछ न कुछ क्या होगा? आवेश होगा। जब इलेक्ट्रॉन इसमें क्या कर रहे हैं, गति कर रहे हैं, यानी कि दौड़ रहे हैं, तो कुछ न कुछ क्या होगा? आवेश होगा। तो जैसा कि डियर हम जानते हैं वो आवेश कितना होगा? आवेश Q बराबर क्या होता है? एन ई होता है। क्या डियर होता है? Q बराबर एन ई होता है, जैसा कि हम चैप्टर नंबर एक में पढ़ चुके हैं। अब एक आप काम करिए, काम ये करिए, ये कैपिटल एन का वैल्यू उठाओ और यहाँ पर क्या करो डियर, रख दो। तो यहाँ पर रखेंगे तो आप देखेंगे यही बनेगा Q बराबर एन का वैल्यू क्या है, N small N A L और ये आपका रहा E। ठीक है, इसको चाहो तो कह दो ये है समीकरण नंबर एक। फिर मुक्त इलेक्ट्रॉनों द्वारा चालक क्षण को पार करने में लगा समय। अब ये जो इलेक्ट्रॉन इस सिरे से इस सिरे तक आएंगे, इनको कुछ पार करने में क्या लगेगा? कुछ न कुछ समय लगेगा। क्या डियर लगेगा? कुछ न कुछ चालक क्षण को पार करने में समय लगेगा। तो जैसा कि हम जानते हैं कि वेग बराबर क्या होता है, वेग बराबर डियर होता है विस्थापन बटा समय। क्या होता है? विस्थापन बटा समय। तो यहाँ से अगर हम समय निकालेंगे तो आप देखेंगे समय बराबर क्या हो जाएगा, विस्थापन बटा क्या हो जाएगा भाई, वेग हो जाएगा, विस्थापन बटा वेग। तो अगर हम मान लें कि जिस समय में इसने पार किया वह समय क्या था, टी। क्या था, टी। तो यहाँ से आप देखेंगे टी बराबर विस्थापन, तो यहाँ से यहाँ पार करके आया तो कितना हो गया, एल हो जाएगा। भाई ये कितनी है दूरी, ये एल है, तो ये आपका विस्थापन का काम करेगा। ये एल बटे वेग, तो यहाँ किस वेग से ये गति कर रहे हैं, drift velocity, यानी कि एल अपॉन डी आर यहाँ से क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एल अपॉन वी डी. हमने कहा यह है आपका समीकरण नंबर दो। अब चालक क्षण में प्रवाहित धारा, अब जब इलेक्ट्रॉन्स गति कर रहे हैं तो इसके विपरीत में करंट भी तो फ्लो होगी, लेकिन वो कितनी होगी, तो जैसा कि हम जानते हैं डियर, धारा होती है आई बराबर Q अपॉन टी होती है। क्या होती है, Q अपॉन टी। अब एक काम करिए, Q और T का समीकरण एक और दो से यहाँ पर क्या करो, मान रख दो। तो हम कहेंगे कि समीकरण, समीकरण एक व दो से Q व स्मॉल टी के मान रखने रखने पर, तो यही बनेगा I बराबर Q का उठाओ value N A L E, N A small L into small E upon T. आप देखेंगे कितना है, L अपॉन वी डी, यहां पर रख दीजिए ये L अपॉन वी डी। ध्यान से देखो L अपॉन वी डी का वी डी उलट के ऊपर आ जाएगा और ये L और ये L क्या हुए, मर गए। तो आप देखेंगे यही आपका बचा, यहां से ये बचा N A E V D, N A E V D. अब यही है, ये जो आपका निकल के आया I बराबर, चलो हम नीचे लिख देते हैं, I बराबर N A E V D, यही आपका है क्या, अनुगमन वेग तथा वैद्युत धारा में संबंध, क्योंकि I यहाँ क्या है, वैद्युत धारा, वी डी क्या है, अनुगमन वेग, तो अनुगमन वेग तथा वैद्युत धारा में यही आपका होता है संबंध। अब आगे बढ़ाने को अगर और चाहो तो वी डी बराबर फार्मूले को निकाल दो, तो वी डी बराबर क्या हो जाएगा, आई अपॉन क्या हो जाएगा, एन ए ई या ए एन ई, आप जैसा कहना चाहो तो यही है बच्चा रिलेशन अनुगमन वेग तथा वैद्युत धारा में संबंध। किसमें है, अनुगमन वेग तथा वैद्युत धारा में संबंध। अब इसके बाद में ऐसा हम मान लेते हैं कि ये जो हमने चालक क्षण ली है, यहाँ पर हमने जो यहाँ पर चालक क्षण ली है, इस चालक क्षण में जो धारा घनत्व है वो डियर कितना है, जे है। कितना है धारा घनत्व, जे है। तो हम क्या कहेंगे कि यदि चालक क्षण में धारा घनत्व जे है, यदि चालक क्षण में धारा घनत्व जे है, तो अगर चालक क्षण में धारा घनत्व जे है तब हम पहले से जानते हैं कि धारा घनत्व जे को किस प्रकार परिभाषित करते हैं, आई अपॉन ए के रूप में परिभाषित करते हैं। किस रूप में डियर, आई अपॉन ए के रूप में परिभाषित करते हैं। अब एक काम करो, ये जो आई का वैल्यू है ये यहाँ से उठाओ और यहाँ पर क्या करो, पुट कर दो। तो आप देखेंगे जब हम पुट करेंगे तो यही हो जाएगा J बराबर, J बराबर I का वैल्यू कितना है, N A E V D upon A. A और ए यहाँ से क्या हुआ, मर गया। तो आप देखेंगे यही बचेगा यहाँ से एन ई वी डी। ये क्या आया? एन ई वी डी। यानी कि हम कहेंगे कि यही है जे बराबर कितना है? जे बराबर एन ई वी डी। ये डियर किसमें है? ये है आपका अनुगमन वेग तथा धारा घनत्व में संबंध। ये क्या है? अनुगमन वेग, अनुगमन वेग तथा अनुगमन वेग तथा धारा घनत्व में, धारा घनत्व में संबंध, धारा घनत्व में संबंध। तो बच्चों, हम आशा करते हैं कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। और आज के इस लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में। धन्यवाद।